hello doston swagat है हमारे YouTube channel my jaan india में। आज हम राफेल और J20 के बारे में कंपैरिजन करेंगे। जानने के लिए ये वीडियो आप आखिरी तक देखें और जितना ज़्यादा हो सके इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और आप हमारे चैनल पर नए हो तो उसे सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को प्रेस करें। आप हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है। उनतीस जुलाई को वायुसेना में शामिल होगा राफेल, जानिए चीन के J20 से कितना दमदार है ये लड़ाकू विमान। फ्रांस से लड़ाकू विमान राफेल इस महीने भारत आ सकता है। वायुसेना के मुताबिक पांच राफेल विमानों का पहला मैच 29 जुलाई को अंबाला एयरफोर्स बेस पर वायुसेना में शामिल किया जाएगा। माना जा रहा है कि राफेल की तैनाती लद्दाख सेंटर में की जा सकती है। इस विमान से वायुसेना की ताकत कई गुना बढ़ जाएगी। भारतीय राफेल के मुकाबले चीन के चेंगदू J20 और पाकिस्तान के F-16 लड़ाकू विमान है। आइए जानते हैं कौन ज़्यादा पावरफुल विमान है। इंडिया का राफेल और चाइना का J20 Rafale के मुकाबले थोड़ा कमतर मालूम होता है। वैसे राफेल और चीन का J20 दोनों ही एक्टिव इंजन के साथ सिंगल सीटर है। जहां J20 का मेन रोल स्टील्थ फाइटर है और वही राफेल का कई मा, मामलों के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। मौजूदा वक्त में चीन J20 के दुश्मन पर नज़र रखता है, वही राफेल निगरानी के अलावा सॉर्टिज और अटैक में भी इस्तेमाल किया जा सकता है। राफेल को भारत की ज़रूरतों के हिसाब से तैयार किया गया है। चलिए देखते हैं दोनों में क्या है खासियत। स्पीड बराबर है लेकिन राफेल की रेंज कहीं ज़्यादा है। राफेल के मुकाबले चीन का विमान भारी है। राफेल अधिकतम चौबीस हज़ार पाँच सौ किलो वजन ले जा सकता है, वहीं J20 चौंतीस हज़ार से सैंतीस हज़ार किलो वजन अपने साथ ले जा सकता है। रेंज की बात करें तो इस मामले में राफेल कहीं आगे है। राफेल की रेंज सैंतीस सौ किलोमीटर है, वहीं J20 के बेसिक रेंज बारह सौ किलोमीटर है। इस वक्त सत्ताईस सौ तक अपडेट किया जा सकता है। दोनों विमान अपने साथ चार चार मिसाइल ले जा सकते हैं। दोनों की स्पीड 2100 है और 2130 किलोमीटर प्रति घंटा है, जो लगभग एक जैसी है।
राफेल की लंबाई कम लेकिन ऊंचाई ज़्यादा। जे ट्वेंटी की लंबाई 20.3 मीटर से 20.5 मीटर है, वहीं इसकी ऊंचाई 4.45 मीटर है। इसका बिग स्केल 12.88 मीटर प्लस 13.5 मीटर है। जबकि राफेल की बात करें तो वही लंबाई 15.30 मीटर है और वहीं ऊंचाई 5.30 मीटर है। राफेल का बिग स्केल सिर्फ 10.90 मीटर है, जो पहाड़ी क्षेत्र में उड़ने के लिए आदर्श एयरक्राफ्ट बनाता है। बिडायल विजुअल रेंज मिसाइल से लैस होंगे राफेल। जे ट्वेंटी इंटरनल कैनल लगा है, जिससे लगा ऐसा रडार ट्रैक सेंसर से लैस है। चीन के मुताबिक विमान में पायलट को 360 डिग्री कवरेज के लिए passive electronic optical detection system भी लगता है। इसके साथ ही विमान से चीन की सेना की सैटेलाइट और ड्रोन का डेटा एक्सेस किया जा सकता है। चीन की इस विमान में P L fifteen medium to long range missile का टेस्ट किया है। इसकी रेंज 200 किलोमीटर से ज़्यादा है। वहीं राफेल की बात करें तो ये बिडियन विजुअल रेंज मिसाइल से लैस होगा, यानी बिना टारगेट प्लेन को देखते ही उसे उड़ाया जा सकता है। इसमें लगा एक्टिव रडार सीकर से किसी भी मौसम विभाग विमान को ऑपरेट किया जा सकता है। इसके अलावा स्कैल्प मिसाइल या स्टॉर्म शैडो मिसाइल किसी भी बंकर को आसानी से तबाह कर सकती है। इसकी रेंज लगभग 560 किलोमीटर है। राफेल परमाणु हथियार ले जाने में भी सक्षम है। चीन ने पाकिस्तान के विमान को बनाया शक्तिशाली। पाकिस्तान के जे एफ सेवनटीन और चीन ने और विकसित किया है। ये मल्टी रोल लड़ाकू विमान है। ये हवा से हवा और हवा से सतह पर मार कर सकता है। चीन ने इसमें पी एफ फिफ्टीन मिसाइल लगाई है। ये इंफॉर्मेशन सिस्टम से लैस है। इस मिसाइल की रेंज 300 किलोमीटर है। वहीं राफेल में इस्तेमाल होने वाली मिसाइल की रेंज इससे कम है। तो दोस्तों, ये थी कुछ कंपैरिजन राफेल और जे ट्वेंटी के बारे में। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और जितना ज़्यादा हो सके इस वीडियो को शेयर करें। धन्यवाद।